हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मैं हूँ आपकी हिंदी व्याकरण की अध्यापिका। आज पढ़ेंगे हम पाठ नंबर दस, जिसका नाम है कारक यानी केस। सबसे पहले कारक, केस। कारक संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप है जिसके द्वारा किसी वाक्य में उसकी क्रिया के साथ संबंध प्रकट होता है। देखिए, पढ़िए और समझिए। यहाँ बच्चों हमें कुछ चित्र दिए गए हैं, उन चित्रों के नीचे लिखे वाक्य दिए गए हैं। हम उन वाक्यों को पढ़ते हैं। इसने प्रीति को दुकान ले गया। नेहा ने पत्र लिखा। रवीना अपनी बहन के लिए पुस्तक लाई। बच्चों, आगे देखिए। दक्ष कार से विद्यालय गया। यह अभय का घर है। छत पर बैठा एक लड़का। ऊपर दिए गए वाक्यों में रंगीन छपे शब्द को, ने, के लिए, से, का, पर ऐसे शब्द हैं जो वाक्य में शब्दों के बीच संबंध बताते हैं। ये शब्द कारक चिन्ह कहलाते हैं। इन्हें परसर्ग या विभक्ति भी कहते हैं। बच्चों, जो शब्द, जो चिन्ह हमें क्रिया से संबंध बताते हैं वे कारक चिन्ह होते हैं। इन्हें हम परसर्ग भी कहते हैं, परसर्ग या विभक्ति भी कहते हैं। इस प्रकार संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जो अन्य शब्दों, विशेषतः क्रिया से अपना संबंध प्रकट करता है, कारक कहलाता है। समझ में आया बच्चों कारक क्या होते हैं? जैसे से, ने, के द्वारा। ये जो शब्द होते हैं जो हमें क्रिया से संबंध बताते हैं, वह सभी चिन्ह कारक चिन्ह कहलाते हैं, यानी कि कारक कहलाते हैं। अब करने की बारी, नाउ लेट्स डू. निम्नलिखित वाक्यों को उचित कारक चिन्हों द्वारा पूरा कीजिए। Complete the following sentences by filling the correct case sign. पहला वाक्य देखिए, मूर्ख दोस्त खाली स्थान बुद्धिमान शत्रु अच्छा होता है। तो बच्चों यहाँ क्या आएगा? मूर्ख दोस्त से बुद्धिमान शत्रु अच्छा होता है, यानी कि से से जुड़ने से बच्चों पूरे वाक्य का अर्थ समझ में आ गया। हमें क्रिया से भी इसका संबंध समझ में आया। से क्या है बच्चों? हमारा परसर्ग है, हमारी विभक्ति है, ये कारक चिन्ह है। इसी तरह और भी वाक्य दिए गए जिनमें खाली स्थान है, आप सही कारक चिन्ह का प्रयोग करके वाक्य को पूर्ण करेंगे। कार्य के भेद, काइंड्स ऑफ केस। कारक आठ प्रकार के होते हैं। सबसे पहले कर्ता कारक, नॉमिनेटिव केस। शब्द के इस रूप से कार्य के करने वाले यानी कर्ता का बोध होता है, इसका कारक चिन्ह ने है। जैसे रमन खाना खा रहा है, रमन ने खाना खाया।
चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों से स्पष्ट होता है कि रमन क्रिया को करने वाला है, अतः रमन कर्ता कारक है। यहाँ दूसरे वाक्य में रमन के साथ कारक चिन्ह ने का प्रयोग हुआ है, जबकि पहले वाक्य में ने का प्रयोग नहीं हुआ है। इस प्रकार कर्ता कारक का प्रयोग कारक चिन्ह के साथ भी हो सकता है और बिना कारक चिन्ह के भी हो सकता है। बच्चों, देखा आपने कर्ता कारक क्या होते हैं? जिससे हमें बोध हो कि काम का करने वाला कौन है। इसका चिन्ह होता है ने, लेकिन कभी-कभी वाक्य में हमें ने शब्द, कभी-कभी वाक्य में हमें ने चिन्ह दिखाई देगा और कभी दिखाई नहीं देगा। लेकिन बच्चों, वाक्य को पढ़कर हमें ये समझना है, यदि वहां काम के करने वाला है तो वहां होगा कर्ता कारक। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। कर्म कारक, ऑब्जेक्टिव केस, जिस वस्तु या व्यक्ति पर क्रिया का प्रभाव या फल पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। इसका कारक चिन्ह को है। जैसे अध्यापक छात्रों को पढ़ाता है, धोबी कपड़े सुखा रहा है। बच्चों यहाँ देखिए, अध्यापक छात्रों को पढ़ाता है, को चिन्ह आया ना, धोबी कपड़े सुखा रहा है। कर्म, बच्चों देखिए जैसे कर्म पढ़ रहा है, एक में तो हमें समझ में आ रहा है को कारक चिन्ह हमने देखा तो तुरंत बता दिया यहाँ कर्म कारक है। दूसरे वाक्य में धोबी कपड़े सुखा रहा है, धोबी कपड़ों को सुखा रहा है, मैं ऐसे भी बोल सकते हैं, जरूरी नहीं इस तरीके से ही बोले, लेकिन यहाँ बच्चों जो कर्म है वो छुपा हुआ है, मतलब चिन्ह छुपा हुआ है, कर्म पर प्रभाव पड़ रहा है, इसलिए यहाँ कहलाएगा कर्म कारक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। करण कारक, इंस्ट्रूमेंटल केस। करण का अर्थ है साधन। कर्ता जिस साधन से कार्य यानी कि क्रिया को करता है उसे करण कारक कहते हैं। इसका कारक चिन्ह से तथा के द्वारा है। जैसे नंदू पेन से लिखता है, भारी सामान ट्रक के द्वारा ढोया जाता है। यहाँ पहले वाक्य में पेन तथा दूसरे वाक्य में ट्रक क्रिया के साधन है, अतः दोनों करण कारक हैं। बच्चों, जहां क्रिया से साधन का संबंध बताया जाता है वहां होता है करण कारक। जैसे पेन से, किसी के द्वारा, तो से और के द्वारा चिन्हों से तो हम पहचान सकते हैं कि यहाँ पर करण कारक है। जब कर्ता का संबंध किसी क्रिया से साधन के द्वारा बताया जाता है तो वहां होता है बच्चों करण कारक। चलिए आगे बढ़ते हैं। संप्रदान कारक यानी कि डेटिव केस, वाक्य में जिसके लिए क्रिया की जाती है या जिसे कुछ दिया जाता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। इसका कारक चिन्ह के लिए तथा को है। वाक्य देखिए, रमन नमन के लिए कपड़े लाया है, प्रीति ने प्रिया को खिलौना दिया।
यहाँ पहले वाक्य में नमन के लिए क्रिया की गई है या नमन के लिए कपड़े लाए गए हैं। दूसरे वाक्य में प्रीति को खिलौना दिया गया है। अतः इन वाक्यों में नमन तथा प्रिया संप्रदान कारक हैं। तो बच्चों, संप्रदान कारक वह होते हैं जहां इसके देखो चिन्ह कौन कौन से होते हैं, के लिए और को होते हैं। जी ठीक है। जैसे संप्रदान कारक वह कारक होते हैं बच्चों वाक्य में जिसके लिए क्रिया की जा रही है। क्या हो रहा है, वाक्य में जिसके लिए क्रिया की जाती है वहां होता है संप्रदान कारक। और इसके कारक चिन्ह होते हैं के लिए और को। प्रीति ने प्रिया को खिलौना दिया। बच्चों यहाँ जो करता है उसके लिए क्रिया की गई है ना, इसलिए यहाँ कहलाएगा संप्रदान कारक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अपादान कारक, एबिलेटिव केस। अपादान का अर्थ है अलग होना। शब्द के जिस रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु के अलग होने का बोध होता है उसे अपादान कारक कहते हैं। इसका कारक चिन्ह से है। जैसे पेड़ से फल गिरता है, झरने से पानी गिरता है। इन वाक्यों में पेड़ से फल और झरने से पानी अलग होने का कार्य कर रहे हैं, अतः पेड़ और झरना अपादान कारक है। बच्चों हमने ऊपर पढ़ा है अभी, जो करण कारक होता है उसका भी कारक चिन्ह एक से होता है, लेकिन वहां से बच्चों क्रिया के संबंध में आता है। यहाँ जो से आएगा अपादान कारक का जो से होता है वो आप कैसे पहचानेंगे कि कौन सा कारक है? जो अपादान का कारक होगा बच्चों वो हमेशा अलग होने के अर्थ में आएगा। जैसे पानी झरने से बह रहा है, यानी कि पानी तो अलग हो रहा है ना झरने से। पत्ता पेड़ से गिरा तो पत्ता तो पेड़ से अलग हुआ। जब अलग होने के अर्थ में आएगा तो वहां होगा अपादान कारक। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते। याद रखिए करण कारक में से का प्रयोग साधन के रूप में होता है, जबकि अपादान कारक में से अलग होने के अर्थ में प्रयोग होता है। सभी बच्चे याद रखिएगा। संबंध कारक, रिलेटिव केस। वाक्य में जिस शब्द का संबंध दूसरे संज्ञा शब्द से प्रकट होता है उसे संबंध कारक कहते हैं। इसका कारक चिन्ह का, के, की, रा, रे, री है। जैसे नंदिनी का भाई व्यायाम कर रहा है, मेरा मित्र मुंबई गया है, ये स्नेहा के पिता हैं, हमारे अध्यापक विदेश जा रहे हैं, वह शोभा की पुस्तक है, यह तुम्हारी माता है। बच्चों इन वाक्यों में नंदिनी का भाई से, स्नेहा का पिता से तथा शोभा का पुस्तक से संबंध प्रकट हो रहा है, इसलिए नंदिनी, स्नेहा तथा शोभा संबंध कारक हैं। जैसे हमने पढ़ा था ये तुम्हारी माता है, बच्चों री आया ना, यह तुम्हारी यानी कि तुम्हारी तुम्हारी माता से संबंध प्रकट हो रहा है। बच्चों जहां संबंध प्रकट होता है रा री रे काकी की कारक चिन्ह आते हैं तो वहां हमें पता चल जाएगा कौन सा कारक है, संबंध कारक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अधिकरण कारक यानी लोकेटिव केस।
वाक्य में जिस शब्द से क्रिया के आधार का पता चलता है, उसे अधिकरण कारक कहते हैं। इसका कारक चिन्ह में पर है। जैसे बाग में पेड़ है, छत पर बंदर बैठा है। इन वाक्यों में बाग तथा छत अधिकरण कारक हैं, क्योंकि बाग तथा छत क्रमशः पेड़ों के उगने तथा बंदर के बैठने की क्रियाओं के आधार हैं। बच्चों, हमने कहा में और पर क्या होते हैं? ये होते हैं अधिकरण कारक, यानी कि जहाँ पर बच्चों अधिकार होता है। जैसे हमने कहा टेबल के ऊपर कोई वस्तु रखी है, टेबल के ऊपर हमने कहा मेज पर सेब रखा है। तो बच्चों जो पर है ना, ये संबंध दिखा रहा है ना, किसका? मेज का और सेब का। यहाँ क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा अधिकरण कारक, ठीक है। इसी तरह आगे देखिए, संबोधन कारक, वोकेटिव केस। वाक्य में जिस शब्द का प्रयोग किसी को पुकारने या बुलाने के लिए किया जाता है, उसे संबोधन कारक कहते हैं। जैसे, हे प्रभु, मेरी सहायता करो। बच्चों, चलो अंदर आओ। अरे रजत, खेलना बंद करो। अब करने की बारी, नाउ लेट्स डू. रंगीन शब्दों के कारक भेद बताइए। Write the name of case of the coloured words. बच्चों देखिए, यहाँ कुछ वाक्य हैं और उनमें कुछ रंगीन शब्द दिए गए। पहला वाक्य देखिए, दिनकर ने बहुत सी कविताएँ लिखी हैं। दिनकर ने, तो बच्चों जो दिनकर है वह कौन सा कारक है? वह है कर्ता कारक। आप लिख देंगे इसके आगे कर्ता कारक। इसी तरह आपको और भी वाक्य दिए गए जो रंगीन छपे शब्द हैं, आपको उनका कारक चिन्ह बताना है। ये पाठ यहाँ समाप्त होता है। अब हम मिलेंगे आपसे अगली कक्षा में, तब तक के लिए बाय बच्चों।